आज हम आपको सिसिली ले चलते हैं, साथ में मिलकर खोज करते हैं लाजवाब सिसिलियन पेस्टो की, जो द्वीप के स्वाद को जीवंत बनाता है सामगरी, 400 ग्राम पके हुए टमाटर, उबले और छिल्ले, बीज निकाले और निथारे हुए 100 ग्राम उबली हुई बादाम, ताजा खुश्बूदार तुलसी का एक गुच्छा, एक या दो लॉंग लहसुन आपकी पसंद के अनुसार 50 ग्राम कठोर रिकोटा, जैसे की रिकोटा सलाटा, छोटे टुकडों में काटा हुआ 50 ग्राम घिसा हुआ पेकोरिनो चीज, अतिरिक्त कुवारी जैतून का तेल, नमक और काली मिर्च शुरू करने के लिए बादाम, लहसुन की लॉंग, धोया और सुखाया हुआ तुलसी, टमाटर के टुकडे, कठोर रिकोटा और घिसा हुआ पेकोरिनो को एक ब्लेंडर में मिलाए सब कुछ एक साथ ब्लेंड करें, अतिरिक्त कुवारी जैतून का तेल जोडते हुए, जब तक आपको एक चिकनी और काफी मोटी क्रीम नहीं मिल जाती स्वाद लें और यदि आवश्यक हो तो नमक के साथ सीजनिंग को समायोजित करें, आपके सिसिली पेस्टो पास्ता के लिए तैयार है सिसिली पेस्टो स्पेगेटी या व्यूसेट के साथ अधभुत रूप से जोड़ा जाता है, जिससे हर डिश एक अनूठा अनुभव बन जाता है नई लाजवाब व्यंजनों के अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वेबसाइट पर जाना न भूले ताजा टमाटर और सुगंधित बादाम के मिश्रण के साथ सिसिली पेस्टो सिसिली के जीवंत स्वादों को पूरी तरह से प्रतिविम्वित करता है हर डिश में भूमध्य सागरिय सूरज की एक जलक लाता है